नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे hernia के बाद हम कैसे एक्टिविटी कर सकते हैं इसके बारे में। बहुत सारे लोग हमसे पूछते हैं कि hernia के ऑपरेशन के बाद क्या वो नॉर्मल एक्टिविटी में वापस आ पाएंगे, क्या वो जिम कर पाएंगे और क्या वो हैवी एक्सरसाइज कर पाएंगे, क्या वो स्पोर्ट्स ज्वाइन कर पाएंगे, और अगर कर पाएंगे तो ये कितने टाइम के बाद होगा। वेल, hernia ऑपरेशन बहुत तरह के हैं। hernia बहुत छोटा सा hernia भी हो सकता है और बहुत बड़ा hernia भी हो सकता है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे उन हर्नियाज की जो बहुत कॉम्प्लेक्स नहीं है, यानी कि वो हर्नियाज जो हम इजीली रूटीन में डील करते हैं। surgery के बाद पेशेंट यूजुअली फर्स्ट डे ही इवनिंग में अपना वॉकिंग स्टार्ट कर देते हैं और नेक्स्ट डे यूजुअली ज़्यादातर पेशेंट्स डिस्चार्ज हो जाते हैं लैप्रोस्कोपिक hernia surgery के बाद। अपनी नॉर्मल एक्टिविटी यानी उठना बैठना, अपनी टेक केयर करना, अपनी क्लीनलीनेस करना, ये दो से तीन दिन में आराम से कर पाते हैं। जो हैवी एक्टिविटी है यानी कि जैसे पानी की भरी हुई बाल्टी उठाना, बाइक को किक मारना, इन्हें हम अवॉइड करने को कहते हैं एटलीस्ट थ्री मंथ्स तक। बाकी ऑपरेशन जैसे रूटीन गॉल ब्लैडर surgery या बेरिएट्रिक surgery जिसमें कि hernia नहीं रहता, उसमें हम ये सारी एक्टिविटीज़ वन मंथ पे अलाउ कर देते हैं। लेकिन hernia सर्जरीज में जो जाली डाली गई है, जो मैश डाली गई है, उसे बॉडी के साथ प्रॉपरली अटैच होने में और उसकी स्ट्रेंथ बनने में टाइम लगता है। सो एटलीस्ट थ्री मंथ्स तक ये एक्टिविटीज़ अवॉइड करनी है। और अगर hernia ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, ज़्यादा बड़ा है, या आप में ऐसी कोई कंडीशन है जिससे कि hernia दोबारा होने का रिस्क ज़्यादा है, तो आपको डॉक्टर्स इससे ज़्यादा भी टाइम बता सकते हैं जब तक कि आप एक्टिविटीज़ ना करें, जैसे कि सिक्स मंथ्स। लेकिन बाय एंड लार्ज ज़्यादातर पेशेंट्स थ्री मंथ्स पर ये सारी एक्टिविटीज़ कर सकते हैं। उसके बाद चाहे आप स्विमिंग कीजिए, जिमिंग कीजिए, जो भी आप स्पोर्ट्स एंजॉय करना चाहते हैं, जैसी भी एक्टिविटी करना चाहते हैं, वो ज़्यादातर पेशेंट्स कर सकते हैं। We hope कि ये वीडियो देखकर आपको hernia surgery के बाद जो एक्टिविटीज़ हैं उसके बारे में जो भी डाउट था वो क्लियर हो गया होगा और आप अपना ऑपरेशन ज़्यादा कॉन्फिडेंस से करवा पाएंगे। If you think this video makes a difference, kindly like, share and subscribe.